तो दोस्तों एक सौ दस सीसी सेगमेंट में जो प्रीमियम बाइक्स आप लोगों को मिलेगा उनमें से लगभग सबसे ज़्यादा प्रीमियम मैं तो पर्सनली T V S Radeon को ही कहूँगा, क्योंकि आप देख सकेंगे दोस्तों फिलहाल आपके सामने T V S Radeon की black red dual tone colour with disc हाजिर है। और ये जो दोस्तों ओवरऑल मॉडल है ये मुझे बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम सेगमेंट का लगा है। और रेडियन जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों अपने सेगमेंट में एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी good looking executive commuter look दे देता है और साथ ही साथ आपको बहुत ही अच्छा माइलेज और बहुत ही ज़्यादा यूटिलिटी फीचर्स के साथ ये गाड़ी आता है। दोस्तों फिलहाल हम आज हम लोग आए हैं Diamond Motors T V S की कोलकाता शोरूम में। तो शोरूम की पूरी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप चाहे तो कांटेक्ट कर सकते हो। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल में हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के हमारे साथ बने रहिए। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो the Bengal rider YouTube channel, मैं हूं आपका होस्ट अरिजीत और आज हम लोग ये रेडियन के बारे में, ये जो डुअल टोन कलर इसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों ये जो डुअल टोन कलर है विद डिस्क, इसकी approximate on road price Kolkata में लगभग नाइन्टी थाउजेंड से कुछ ज़्यादा होगा। और इसमें आप देख पाएंगे दोस्तों कि रेड और ब्लैक कलर के बहुत ही अच्छे क्वालिटी का पेंट यहाँ पे यूज़ हुआ है। चाहे वो आप टैंक के ऊपर देख लीजिए, साइड पैनल में देख लीजिए या फिर पीछे में देख लीजिए, तो वही सेम कलर्स आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा। और ओवरऑल एक बहुत ही अच्छी लुक आपको इस पूरी गाड़ी से देखने को मिलता है। इसमें मैकेनिकली नॉर्मल रेडियन से कोई भी अलग से चेंजेस आपको नहीं मिलेगा। जिन लोगों को क्रोम अच्छा लगता है उन लोगों के लिए अच्छी बात है कि रेडियन में आपको भरपूर क्रोम देखने को मिल जाता है। बहुत सारे क्रोम पार्ट्स इसमें बने हुए हैं। और इस सेगमेंट में अगर देखें तो टी वी एस का खुद का ही आपको स्टार सिटी प्लस मिल जाता है, बजाज का आपको प्लेटिना एक सौ दस और हीरो के तरफ से भी आपको पैशन प्रो वगैरह मिल जाता है, जो कि इस एक सौ दस सीसी सेगमेंट में बहुत ही बढ़िया सा कॉम्पिटिशन इंडियन मार्केट में, इंडियन मोटरसाइकिलिंग मार्केट में दे देता है। अब इसकी टैंक को गौर से देखिएगा दोस्तों, टैंक में डुअल टोन फिनिश दिया गया है, व्हाइट कलर के बॉर्डर बने हुए हैं, टी वी एस का थ्री डी एम्बलेम आता है और रॉयल एनफील्ड क्लासिक की तरह आपको रबर पैडिंग्स दोनों साइड में मिलेगा। साइड पैनल में आपको थ्री डी में रेडियन लिखा हुआ मिलेगा और पीछे आपको ड्यूरालाइफ की बैजिंग किया गया है। अब दोस्तों ये गाड़ी में आपको सीटिंग एंड कंफर्ट वाइज और लगेज कैरिंग वाइज बहुत सारी यूटिलिटी मिलेगी और कंफर्टेबल राइडिंग पोस्चर में आप इस गाड़ी को चलाएंगे। अब इसमें फ्रंट का जो मडगार्ड है ये ब्लैक कलर का बना हुआ है, फ्रंट हेडलैम्प काउल जो है ये रेड में दिया गया है। और दोस्तों मैं हमेशा कहूँगा कि आप डिस्क मॉडल लीजिए क्योंकि उसमें ब्रेकिंग बहुत ही अच्छा होता है। अब दोस्तों इंजन की बात कर ले तो टी वी एस का एक सौ दस सीसी का जो ट्राइड एंड टेस्टेड फार्मूला है वही सेम इंजन इसमें लगा हुआ है और इंजन में आपको गोल्डन फिनिश देखने को मिल जाएगा। अब ये इंजन जो है दोस्तों ये fuel injected eco thrust fuel injection में बना हुआ है उस और इस इंजन की जो स्पेसिफिकेशन है वो ये है कि एक single cylinder air cooled one ten C C का ये ड्यूरालाइफ इंजन है और इसमें आपको पावर जो है ये मिलेगा eight point zero eight B H P at seven three five zero R P M और इसमें टॉर्क आता है eight point seven newton metres at four thousand five hundred R P M. Easily आपको सेवेंटी के करीब करीब माइलेज मिल जाएगा अगर आप एक डिसेंट तरीके से इस गाड़ी को चलाए तो। वैसे दोस्तों ये गाड़ी जो है ये स्पोर्ट्स का सेगमेंट के लिए बिल्कुल ही नहीं है, बिल्कुल का जो कम्यूटर लोग हैं उन लोगों के लिए है, तो ऑफिस आना जाना, इधर उधर करना, लोकल में चलाना, इन सब काम के लिए ये बाइक एकदम सूटेबल है। और आप इस गाड़ी को अगर सिक्सटी सिक्सटी फाइव के अंदर चलाए, फोर्टी से लेकर सिक्सटी सिक्सटी फाइव को तक, तो ये आपको बेस्ट माइलेज दे देगा। और इसमें फोर स्पीड गियर बॉक्स लगा हुआ है। दोस्तों आप इसमें देख पाएंगे बहुत ही प्रीमियम लुक्स के साथ आता है। और ब्रेक और क्लच लीवर्स को देखें तो एल्यूमिनियम कोटेड दिया गया है। फ्रंट की हेडलैम्प काउल को देखें तो इसमें भी क्रोम आउटलाइंस आपको मिलेगा, टीवीएस का थ्री डी एम्बलम मिलेगी और इसमें हैलोजन लैंप दिया गया है और साथ ही साथ आपको एलईडी डीआरएल मिल जाएगा। और इसमें फ्लेक्सिबल टर्न इंडिकेटर्स दिया गया है, तो इंडिकेटर्स टूटने का खतरा बहुत ही कम रहता है। एलईडी डीआरएल होने के कारण आपका बैटरी सेविंग हो जाता है, जो कि पहले से ही रेडियन में था। और फिलहाल इस मॉडल में आप देखेंगे कि round shaped classic old school mirrors भी दिया गया है, जिसके जो ओवरऑल लुक्स है ये बहुत ही एक ओल्ड स्कूल क्लासी लुक दे देता है। अब इसमें अगर हम हैंडल बार को देखें तो हैंडल बार अपलिफ्टेड है। हैंडल बार बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल कंफर्ट ओरिएंटेड राइड के लिए है। और देखेंगे कुछ इस तरीके से हम मीटर को सेट करते हैं। और टीवीएस की जो स्विच गियर है, स्विच गियर हमेशा से ही बहुत ही ज़्यादा खास था, तो वही सेम स्विच गियर इसमें भी आता है। तो आपको स्विच गियर के मामले में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। क्लच मुझे बहुत ही लाइट और ठीक ठाक सा बिल्कुल लगा है। इसके बाद दोस्तों अगर हम इसकी राइट हैंड साइड में देखें तो इसमें आपको डीआरएल ऑन ऑफ के स्विच मिल जाएगा। एक बात दोस्तों मुझे काफ़ी ज़्यादा बुरा लगा है कि इसमें कोई भी इंजन किल स्विच या फिर कोई भी स्मार्ट स्टॉप स्मार्ट जो सिस्टम होता है स्टार्ट स्टॉप का, वो दिया नहीं गया है। तो ये एक डाउन साइड है। और मीटर कंसोल बिल्कुल कार की जैसा है, लेकिन फुल्ली एनालॉग यूनिट है और इसमें side stand engine cut off का भी सेंसर आ जाता है। और दोस्तों ये आप देखेंगे कि रबर पैडिंग्स लगे हुए हैं और इसमें आपको टेन लीटर्स का पेट्रोल टैंक कैपेसिटी मिलेगा। ऊपर की तरफ से गाड़ी कुछ इस तरह का है दोस्तों। और इसके अगर हम कंफर्ट ओरिएंटेड फीचर्स की बात करें तो बहुत ही ज़्यादा लंबा सीट इसमें मिलता है, शायद लॉन्गेस्ट इन सेगमेंट है। और इस सीट की जो ओवरऑल सीट हाइट है ये एट हंड्रेड एम एम है। सीट की अगर हम कुशनिंग की बात करें तो राइडर और पिलियन दोनों के लिए ही बहुत ही अच्छी तरीके का सीट कुशनिंग मिलता है। सॉफ्टनेस बहुत ज़्यादा है, लेंथ भी अच्छा है। तो दो से तीन लोग, हालांकि तीन लोग मैं कभी भी रिकमेंड नहीं करूँगा, इलीगल होता है, फिर भी गाँव वगैरह में देखें तो इतना कुछ कोई नहीं मानता, तो तीन लोग भी इसमें आराम से बैठकर जा सकते हैं। और दोस्तों सीट की आप क्वालिटी भी देख लीजिए, सीट की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। रिब पैटर्न सीट यहाँ पे दिया गया है। और पीछे की अगर देखें तो पीछे आपको स्टील का करियर मिलता है बिल्कुल स्प्लेंडर की तरह, और इसके ऊपर आपको माउंट भी बना हुआ है, तो इसके ऊपर आप काफ़ी ज़्यादा सामान लोड करके चल सकते हैं। और बैकलैम्प यूनिट भी बल्ब यूनिट है, इसमें कोई एल ई डी वगैरह नहीं है। और पीछे भी आपको वही same turn indicators flexible type का देखने को मिलेगा। अब इस गाड़ी का जो खासियत है वो इसकी कंफर्ट, लो कॉस्ट जो मेंटेनेंस है, ये सब फीचर्स में है। और इसकी जो इंजन है ये भी एक सुपर हिट इंजन है। और दोस्तों आप देख पाएंगे इसमें साइड में हुक और एक लगेज का जो पिलियन का पकड़ने के लिए एक जगह होता है वो भी पहले से ही बना हुआ है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों सस्पेंशन की, तो फ्रंट में आपको नॉर्मल टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा और दोनों ही जो टायर्स है ये अठारह इंच के ट्यूबलेस टायर्स दिए गए हैं और खुद टीवीएस ये टायर्स मैन्युफैक्चर करते हैं अपने गाड़ी के लिए। आगे की तरफ आपको दो पचहत्तर अठारह का टायर मिलेगा। फिलहाल इसमें डिस्क ब्रेक है, तो इसीलिए आपको आगे की तरफ दो सौ चालीस एम एम की डिस्क ब्रेक मिलता है। और इसमें एस बी टी यानी कि सिंक ब्रेकिंग सिस्टम, जो कि कॉम्बाइंड ब्रेकिंग सिस्टम होता है, वो आपको इसमें मिल जाता है। अब ये नॉर्मल टायर है दोस्तों, क्योंकि गाड़ी बिल्कुल ही कम्यूटर सेगमेंट के लिए बना हुआ है। अब पीछे की ओर अगर देखें तो पीछे आपको five step adjustable hydraulic twin suspension मिलता है और पीछे जो टायर है ये तीन अठारह का ट्यूबलेस टायर है और पीछे आपको थोड़ी सी off road kind of tyre देखने को मिल जाएगा। एडजस्टेबल सस्पेंशन है तो आप इसको अपने मर्जी के हिसाब से एडजस्ट कर सकेंगे और पीछे आपको एक सौ दस एम एम का ड्रम ब्रेक मिलेगा। अब गाड़ी की ओवरऑल जो ब्रेकिंग है ये काफ़ी अच्छी है, डिस्क लेने से ब्रेकिंग और ज़्यादा अच्छा हो जाता है। और इसके बाद अगर आप इसकी एग्जॉस्ट को देखें तो पूरी एग्जॉस्ट में आपको क्रोम की प्लेटिंग देखने को मिलेगा, जो कि इस गाड़ी को एक बहुत ही ज़्यादा रेट्रो क्लासिक लुक दे देता है। अब गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ अस्सी एम एम है, which is more than sufficient for Indian roads. साथ ही साथ दोस्तों जो गाड़ी का जो वेट है ये अराउंड एक सौ अठारह के जी का है, जो कि ठीक ठाक है मेरे ख्याल से, ना बहुत ज़्यादा ना बहुत कम। और एक बात दोस्तों आपको बता दूं कि टी वी एस का जो स्पेयर पार्ट्स वो काफ़ी ज़्यादा महंगा आता है, तो ये बात आप ज़रूर ध्यान रखना। फिर भी मैं कहूँगा कि इस गाड़ी में आपको कोई बहुत ज़्यादा मेंटेन नहीं करना है, बस आप नॉर्मल गाड़ी को चलाइए, टाइम टू टाइम इसका सर्विस, इंजन ऑयल चेंज ये सब करवाते रहिए, तो गाड़ी आपको सालों साल साथ देता रहेगा। और किन लोगों के लिए किन लोगों के लिए ये गाड़ी है, तो मैं कहूँगा बिल्कुल जो लोग कम्यूटर है और जिन लोगों को स्टाइल के साथ साथ अच्छा माइलेज और आज की तारीख में जिस तरह का पेट्रोल का प्राइस हो चुका है उस हिसाब से देखें तो एक किफ़ायती कम्यूटर चाहिए, एक पॉकेट फ्रेंडली कम्यूटर चाहिए, उन लोगों के लिए रेडियन एक बहुत ही अच्छी चॉइस हो सकता है। तो दोस्तों आपको ये जो कलर है कैसा लगा ज़रूर बताना, शेयर करना इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ। आगे हम फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you and always ride safe.